हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज अपन एक और सॉल्यूशंस के नए वीडियो के साथ मिल रहे हैं। ओके, तो इसमें अपन थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ेंगे कि राउल्ट्स लॉ का पॉजिटिव डेविएशन, नेगेटिव डेविएशन क्या है और नोवेलॉफ्स का रूल क्या है, बिकॉज नोवेलॉफ्स का rule exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आता है स्टेट करने के लिए। ठीक है, तो राउल्ट्स लॉ जब मैंने आपको पढ़ाया था तो ये तो मैंने आपको बताया था कि पॉजिटिव डेविएशन का रीज़न क्या है, नेगेटिव डेविएशन का रीज़न क्या है। तो एक बार फिर से अपन देख लेते हैं कि पॉजिटिव डेविएशन का रीज़न क्या था। Because of the weak intermolecular force between A B, है ना, जो कि सोल्यूशन में प्रेजेंट था, है ना, उस वजह से क्या होता था कि इसमें weak molecular force of interaction है, तो एस्केपिंग टेंडेंसी टेंडेंसी जो है ए और बी की वो ज़्यादा हो जाती थी। इसकी वजह से जो वेपर प्रेशर था सोल्यूशन का वो ज़्यादा होता था, इसलिए हम कहते थे कि solution is showing what positive deviation. ठीक है, अब नेगेटिव डेविएशन का रीज़न क्या था? नेगेटिव डेविएशन का रीज़न भी सेम था, तो सेम इन द सेंस कि अभी मैं बताती हूँ आगे। तो आप ये कर्व देखो, तो इस कर्व में आपको ये देख के पता चलेगा कि पॉजिटिव डेविएशन का कर्व है। ये जो लाइंस दिख रही हैं ये, है ना, ये ये स्टैंडर्ड लाइंस से ऊपर हैं क्योंकि ये पॉजिटिव डेविएशन का कर्व है। अब यहाँ पे प्योर कंपोनेंट ए प्रेजेंट है, यहाँ बी नहीं है, यहाँ बी प्रेजेंट है, यहाँ ए नहीं है। तो यहाँ पे प्योर कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर बी है और यहाँ पे ए का पार्शियल प्रेशर दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ सिर्फ ए ए प्रेजेंट है, यहाँ सिर्फ बी प्रेजेंट है। सो यू कैन सी कि ये जो स्टैंडर्ड लाइन ज्वाइन कर रही है इसको, है ना, ए को बी से और ए को यहाँ बी से, तो इनका प्रेशर जो पार्शियल प्रेशर है वो स्टैंडर्ड लाइन से ऊपर है, है ना, क्योंकि इनके एस्केपिंग टेंडेंसी ज़्यादा है ए और बी की जब सोल्यूशन में प्रेजेंट है। सो, इस वजह से आपका क्या होता है, ये आपको राउल्ट्स लॉ का पॉजिटिव डेविएशन का कर्व कुछ इस तरीके का मिलता है। ठीक है, तो ये एक एग्जाम्पल भी दिया है आपको यहाँ पर कि इथेनॉल, है ना, इथेनॉल और साइक्लोहेक्सेन का अगर आप एग्जाम्पल लेते हो तो आपको ये पता चलेगा कि इथेनॉल में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, है ना। इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण क्या होता है, जो साइक्लोहेक्सेन जब हम ऐड करते हैं तो साइक्लोहेक्सेन इनके बीच में आ जाते हैं। इनके बीच में आने की वजह से इनका जो मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ इंटरेक्शन है वो क्या है, कम हो गया, है ना, कम हो गया तो जल्दी से ये वेपराइज हो जाएँगे, है ना। सो, इसलिए इनका वॉल्यूम भी क्या होता है, during formation of such solutions heat absorb होती है और वॉल्यूम जो है वो बढ़ जाता है।
क्योंकि एस्केपिंग टेंडेंसी बढ़ गई तो वॉल्यूम तो बढ़ ही जाएगा। तो ये था आपका पॉजिटिव डेविएशन। अब अगर आप नेगेटिव डेविएशन की बात करो तो नेगेटिव डेविएशन का रीज़न ये था कि ए और बी का जो intermolecular forces, force of attraction था वो ज़्यादा था, है ना, ज़्यादा है तो एस्केपिंग टेंडेंसी कम हो जाती है as compare to pure liquids, तो इनका जो वेपर प्रेशर है वो कम हो जाता है, इसलिए नेगेटिव डेविएशन शो करते हैं, ठीक है। तो ये इसका कर्व है और यहाँ पे सारी लाइंस जो है वो नीचे हैं स्टैंडर्ड लाइन से। ओके, नाउ, अ, यहाँ पर आप एग्जाम्पल ले सकते हो एसीटोन और क्लोरोफॉर्म का, है ना। क्या होता है यहाँ पे कि एसीटोन और क्लोरोफॉर्म को जब मिक्स करते हैं तो इन दोनों के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, जिसकी वजह से इंटरमोलिक्यूलर अट्रैक्शन जो है एसीटोन और क्लोरोफॉर्म का वो ज़्यादा हो जाता है, तो एस्केपिंग टेंडेंसी मॉलिक्यूल्स की क्या है, कम हो जाती है, जिसकी वजह से वेपर प्रेशर कम हो जाता है। ओके, नाउ यहाँ पे हमें ये एक टॉपिक पढ़ना है। इस टॉपिक का जो इम्पोर्टेंस है वो क्या है कि यहाँ से हमें नोवेरोफ्स का रूल पढ़ना है, नोवेलॉफ का रूल, ठीक है। तो हेडिंग क्या है, vapour pressure variation with liquid and the vapour phase composition. Okay, तो आपको एक एग्जाम्पल लेना है। वो एग्जाम्पल ये है कि मान लो एक मोल आपने बेंजीन का लिया है और एक मोल आपने टोलुइन का लिया है, ठीक है। So that the mole fraction of each component in solution is 0.5। Solution में मोल फ्रैक्शन दोनों का 0.5 है। वेपर प्रेशर प्योर बेंजीन का और टोलुइन का दिया हुआ है 1.25 और 3.70 रिस्पेक्टिवली। अब राउल्स लॉ लगाएँगे, राउल्स लॉ लगाएँगे तो राउल्स लॉ का फॉर्मूला क्या है, P A naught into, Raoult's law का फॉर्मूला क्या है, P A equals to P A naught into X A. तो अगर आप पहले निकालते हो बेंजीन का, है ना, तो बेंजीन का जब आप निकालोगे तो पी ए नॉट तो आपको गिवन है, है ना, पी ए आपको निकालना है और मोल फ्रैक्शन दिया हुआ है सोल्यूशन में 0.5, तो आपने ये निकाल लिया किसका, बेंजीन का, क्योंकि बेंजीन का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। अब ये टोलुइन का, तो टोलुइन का जब निकालोगे तो टोलुइन का भी मोल फ्रैक्शन इतना ही दिया है, दोनों का सेम दिया था, और पे-, अ, जो प्योर कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर था वो इतना था, तो आपने निकाल लिया पी ए और पी बी मान लेते हैं इसको, ठीक है। तो P A P B naught आपने निकाल लिया। अब पी टोटल आगे देखते हैं अपन। तो मोल फ्रैक्शन वेपर फेस में क्या होता है, तो वेपर फेस में निकालने के लिए जो कंपोनेंट का प्रेशर आया, पार्शियल प्रेशर, उसको टोटल से डिवाइड कर देते हैं तो मोल फ्रैक्शन वेपर फेस में आ जाता है, ठीक है। अभी तक हम नॉर्मल मोल फ्रैक्शन निकालते थे, अभी तक हम नॉर्मल मोल फ्रैक्शन निकालते थे, तो अब हमें अगर वेपर फेस में अगर आपको क्वेश्चन आता है कैलकुलेट इन वेपर फेस, तो आपको क्या करना है, P A naught upon P total करना है, तो पी ए का वेपर फेस में आ जाएगा। पी बी के लिए क्या करोगे, P B naught upon P total करोगे तो पी बी का आ जाएगा। ओके, इस तरीके से आपने निकाला तो आपको पता चला कि बेंजीन का जो वेपर फेस, वेपर फेस में मोल फ्रैक्शन आया वो ज़्यादा है और टोलुइन का जो आया वो कम है। ठीक है, इससे क्या पता चलेगा हमें, इससे हमें ये पता चलता है कि अब आप यहाँ देखो कंपेयर करोगे तो मैंने आपको बोला ना बेंजीन का क्या आया है, ज़्यादा आया है as compare to the toluene. Okay, इस वजह से हम इस कंक्लूजन पे आते हैं कि क्या कंक्लूजन पे आते हैं, keeping in mind that benzene is more volatile than toluene. More volatile है मतलब जल्दी से रूम टेम्परेचर पे इवेपोरेट हो जाता है, और मोर वॉलेटाइल है इसीलिए इसका मोल फ्रैक्शन भी वेपर फेस में ज्यादा आ रहा है। आज समझ आ रही है? और यही चीज को एक्सप्लेन करता है Novikhov's rule. So what is Novikhov's rule? The mole fraction of a more volatile component is more in vapour phase than in liquid phase. यही तो हमने सॉल्व करके उसको मैथमेटिकली प्रूव भी कर दिया। ओके, सो ये था बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आज का जो आपको मुझे समझाना था। सो आई होप आप लोगों को ये समझ आया होगा। एंड इसके बाद, अ, हम सो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन होता क्या है, तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन एक ऐसी सेपरेशन टेक्निक है जो कि यूज़ होती है लिक्विड्स को सेपरेट करने, बट इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है वो क्या है कि अगर जो लिक्विड्स हैं वो बॉईल हो रहे हैं एट डिफरेंट टेम्परेचर्स, ठीक है, अलग-अलग टेम्परेचर्स पे बॉईल हो रहे हैं, तब हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन टेक्निक का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो क्या होता है कि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में मिक्सचर जो हमने लिया लिक्विड का, उसको हम हीट करते हैं, हीट करते हैं और जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम है वो जल्दी से इवेपोरेट या वेपराइज हो जाता है। ठीक है, फिर उसको हम कंडेंस कर लेते हैं और उसको हम कलेक्ट कर लेते हैं। तो इस वे में जो दो लिक्विड्स थे जो कि अलग-अलग टेम्परेचर पे बॉईल हो रहे थे वो सेपरेट होते हैं। ओके, तो अब अपन इसका डायग्राम से इसको समझते हैं। हम यहाँ पे जो एग्जाम्पल लेंगे वो हम किसका लेंगे, बेंजीन एंड द टोलुइन। तो बेंजीन आपका ज़्यादा वॉलेटाइल है, है ना, और नोविकॉफ्स रूल के according mole fraction vapour phase में बेंजीन का ज़्यादा होगा। सो, अ, इस प्रोसेस में बहुत सारी स्टेजेस होती हैं। Separation of liquids is done into its pure component and ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, ठीक है, तो जिसको हम बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। तो यहाँ पे basically vaporisation and the condensation, ये दोनों चीज़ें होती हैं। पहले वेपराइज करते हैं, फिर उस वेपर्स को कंडेंस कर देते हैं, तो वो अगेन लिक्विड में आ जाता है, ठीक है। तो अब अपन देखते हैं इसका graph. <clears throat> So you will see here कि ये ग्राफ है, इसमें आप देखोगे कि वेपराइजेशन एंड कंडेंसेशन दोनों चीज़ें हो रही हैं यहाँ पर, ठीक है। देखो यहाँ पर जो है, यहाँ पर बेंजीन का जो, यहाँ पर जो बेंजीन का, अ, अमाउंट है वो ज़्यादा है, यहाँ टोलुइन नहीं है, यहाँ पर टोलुइन है, यहाँ बेंजीन नहीं है। सो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे प्योर ए है और इसको हम बोल रहे हैं प्योर बी है, ठीक है। अब टेम्परेचर यहाँ 353 केल्विन है, यहाँ 383 केल्विन है, ठीक है। टेम्परेचर और मोल फ्रैक्शन के बीच में ग्राफ प्लॉटेड है। तो ये ग्राफ है किसका? ये ग्राफ है बेंजीन और टोलुइन का लिक्विड और वेपर फेज कंपोजिशन का, वेपर कंपोजिशन का, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि नोवोसेलोव्स रूल के according the vapours in equilibrium are richer in the more component, more volatile component जो कि बेंजीन है, है ना, और उसका कॉम्पोजिशन क्या होगा? बी होगा। देखो जो ये पॉइंट है, ये यहाँ पे वेपर्स हैं, ठीक है, वेपर्स हैं और वेपर्स में किसका कॉम्पोजिशन ज्यादा होगा? जो वॉलेटाइल ज्यादा होगा। वॉलेटाइल ज्यादा कौन है? बेंजीन ज्यादा है वॉलेटाइल, तो उसका कॉम्पोजिशन आप देखो यहाँ पर बी पॉइंट जो है वो बेंजीन के कॉम्पोजिशन को करस्पॉन्ड कर रहा है। Okay, now you will see what कि this vapour may be condensed by lowering the temperature along the line BC. अब इस, ये जो वेपर है इसको आप कंडेंस कर सकते हो, तो ये जो BC line है अगर आप कंडेंस करते हो तो ये जो BC line है आपकी वो किसको करस्पॉन्ड करती है? कंडेंसेशन प्रोसेस को। यहाँ पे क्या था? वेपर था, अब वेपर को आपने कंडेंस कर दिया, ठीक है, तो ये लाइन जो है ये कंडेंसेशन शो कर रही है। अब अगर आप इसको फिर से वेपराइज कर दो तो ये क्या होगा? सी डी लाइन जो है ये फिर से वेपराइजेशन को शो करेगी। सो ये जो प्रोसेस है, अब अगर आपने इस स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ कंडेंसेट को फिर से वेपराइज कर दिया तो आपको कंपोजिशन क्या मिल जाएगा? डी, जो मैंने अभी आपको बताया। बी सी लाइन थी कंडेंसेशन की, सी डी लाइन हो गई वेपराइजेशन की। तो यहाँ पे बी कॉम्पोजिशन था, फिर सी कॉम्पोजिशन आया, फिर डी कॉम्पोजिशन आ गया, ठीक है। अब अगर आप फाइनली अगर आप रिपीट करते हो वेपराइजेशन और कंडेंसेशन को, तो आपको धीरे धीरे क्या मिल जाएगा? प्योर बेंजीन मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है।
फिर से आपने यहाँ पे इसको वेपराइज किया, फिर कंडेंस किया। तो आपको ऐसी ये प्रोसेस रिपीट करते करते जब तक आपको प्योर बेंजीन नहीं मिल जाता तब तक आपको ये करते रहना है। इस प्रोसेस से क्या है ये फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, इससे हमें बेंजीन और टोलुइन को सेपरेशन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। और as more and more benzene is removed, जो रेसिडुअल लिक्विड है वो टोलुइन में टोलुइन से रिच होगा और जो सेपरेट होता जा रहा है वो बेंजीन से रिच होगा, है ना। तो इस तरीके से हमें जो रेसिडुअल लिक्विड मिलता है वो सिर्फ टोलुइन का मिलता है, और जो हम डिस्टिलेशन कर रहे होते हैं, जो फ्रैक्शनेटिंग कॉलम होता है उससे जो सेपरेट होता आता है उससे हमें बेंजीन मिल जाता है। So each vaporization and condensation represented by the path A B C D E, A B C D E ये जो पाथ बना हुआ है आपका, corresponds to a process what? In which only a tiny fraction of vapor is condensed and revaporized. तो वही प्रोसेस हो रही है, कंडेंसेशन एंड वेपराइजेशन। तो बहुत छोटे से पोर्शन का कंडेंसेशन होता है और फिर रिवेपराइजेशन हो जाता है। सो, ये प्रोसेस काफ़ी टाइम टेकिंग है, बट प्रैक्टिकली हम फ्रैक्शनेटिंग कॉलम का यूज़ करते हैं सेपरेट करने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन को एक्सप्लेन करोगे और ये एग्जाम में आता है, ठीक है। सेपरेट, सेपरेशन टेक्निक किसकी, आइडियल सोल्यूशन की, ठीक है। अब नॉन आइडियल सॉल्यूशंस को हम कैसे सेपरेट करते हैं, तो नॉन आइडियल सॉल्यूशंस को हम डिस्टिलेशन के मेथड से सेपरेट करते हैं। और यहाँ पर डिस्टिलेशन भी अगेन वही है, कंडेंसेशन, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन। अब क्या होता है, यहाँ पे लिक्विड को वेपराइज करते हैं और फिर से हम कंडेंसेशन कर देते हैं, तो वो हो जाता है डिस्टिलेशन, ठीक है। सो ये पॉजिटिव डेविएशन का ग्राफ दिखाया हुआ है यहाँ पर कि डिस्टिलेशन का यूज़ करके पॉजिटिव डेविएशन वाले जो सोल्यूशन है उनको हम कैसे सेपरेट करते हैं। तो आपको यहाँ क्या देखना है कि ये जो पॉइंट सी है ना, ये जो पॉइंट सी है, यहाँ इस पॉइंट सी पे लिक्विड और वेपर फेज कॉम्पोजिशन सेम है, ठीक है। अब हम इस पॉइंट को कंसीडर करते हैं जिसका कॉम्पोजिशन ए है, ठीक है। यहाँ लिक्विड है पूरा प्रेजेंट, यहाँ वेपर है। तो हम ए पॉइंट जो है, ये ए कॉम्पोजिशन है, इसको हम कंसीडर करते हैं जो कि प्रेजेंट है एक्स और सी के बीच में। ये एक्स है और ये सी के बीच में ए पॉइंट प्रेजेंट है। इसको अगर हम आ, क्या करें, सेपरेट करना चाहें तो हम डिस्टिलेशन का यूज़ करते हैं। क्या करते हैं कि जो वेपर्स इससे आएँगी, जब हम इसको वेपराइज करेंगे तो वो जो रिच वेपर्स आ रही है वो किसमें रिच होंगी, it will be कॉम्पोजिशन इनका पी होगा, है ना, क्योंकि ये जब इसको वेपर करो, वेपराइज करोगे तो ए से ये बी लाइन पी वाली लाइन है, तो पी कॉम्पोजिशन इनका होगा। और ये किसमें रिच होंगी, बी में रिच होंगी एज कंपेयर टू ए, क्योंकि हम इस साइड शिफ्ट हो रहे हैं, इस साइड हमें देखो बी का कंपोनेंट ज़्यादा है, तो ये बी में रिच होंगी then the A. So because of this composition of the residual will shift towards A, तो रेसिडू, रेसिडुअल का जो कॉम्पोजिशन होगा वो ए रहेगा, और जो हम जिसको सेपरेट कर रहे हैं वो हमें प्योर मिलता जाएगा। ठीक है, इस तरीके से रेसिडुअल जो होगा वो at a high temperature boil होगा देन द ओरिजिनल सोल्यूशन। ठीक है, क्योंकि इसको तो हम सेपरेट करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, ये जो बच रहा है ये किस टेम्परेचर पे, हायर टेम्परेचर पे बॉयल होगा, है ना, और जो आप सेपरेट कर रहे हो वो सेपरेट हो गया। So residual will boil at higher temperature than the original solution, इसलिए यहाँ पर पॉजिटिव डेविएशन का ग्राफ है। And hence if the distillation is continued through the steps जो A B, A B C step है, फिर सी डी ई स्टेप्स हैं, अगर ये कंटिन्यू करोगे तो आपको फाइनली रेसिड्यू मिलेगा, ना कि प्योर बी मिलेगा। ओके, तो अगर आप इस प्रोसेस को कंटिन्यू करते हो ए बी सी डी, तो आपको क्या मिल रहा है, रेसिडुअल मिलेगा यहाँ पर। ठीक है, रेसिड्यू ए। अगर यहाँ शिफ्ट हो गए तो आपको कंपोनेंट क्या मिलेगा, बी मिलेगा। किसमें रिच होगा कंपोजिशन, पी कंपोजिशन में रिच होगा। ओके, तो ये इस तरीके से हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। एंड सेम इसका जस्ट ऑपोजिट ग्राफ जो होगा वो नेगेटिव डेविएशन के लिए होगा, तो ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है बट स्टिल पता होना चाहिए। तो ये नेगेटिव डेविएशन के लिए ग्राफ हो जाएगा, उसकी प्रोसेस यहाँ से शुरू होगी इस टाइप से। ठीक है, तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आपको अच्छे से पढ़ के जाना है एग्जाम में, ये आता है। ओके, और ये पता होना चाहिए कि आइडियल सोल्यूशन को हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से से हमने क्या किया, अभी हमने ये देखा था कि प्योर ए हमें कैसे मिला। ठीक है, अब अगर आप जो पी कॉम्पोजिशन है, ठीक है, तो इसके वेपर्स को अगर आप क्या करते हो, कंडेंस करते हो और फिर से रीडिस्टिल करते हो, कहाँ से, कौन से स्टेप से, पी क्यू आर और Q R S, P Q R और क्यू आर एस से, तो आपको कंपोजिशन सी मिलेगा। अब अगर सच वेपर्स फिर से कंडेंस करते हो, रीडिस्टिलेट करते हो, तो आपको कंपोजिशन सी मिलेगा। That is vapours will have the same composition as that of liquid. तो यहाँ पे आ जाएँगे हम पॉइंट सी पे, और पॉइंट सी पे क्या है, पॉइंट सी पे लिक्विड और वेपर्स का कंपोजिशन सेम है, है ना। तो इस टाइप के मिक्सचर्स को हम बोलते हैं कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर्स।
क्योंकि हम सेपरेट करते करते एक सी पॉइंट पे आ गए और सी पॉइंट पे मैंने आपको बोला था लिक्विड एंड द वेपर्स का कॉम्पोजिशन सेम है, और जब लिक्विड और वेपर फेस में कॉम्पोजिशन सेम होता है उसको हम एजियोट्रॉप्स कहते हैं, है ना। तो यहाँ पर कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर मिल गया, मतलब एजियोट्रॉप मिल गया। Thus any mixture having composition between what X and C can be separated only by fractional distillation. ध्यान से सुनना, है ना, into its residual pure A and the final distillate composition C. But pure B आपको नहीं मिल सकता यहाँ आते आते, क्योंकि आप सी पॉइंट पे पहुँच गए, सी पॉइंट पे लिक्विड और वेपर का सेम कॉम्पोजिशन है, तो अब आप बी तक आगे जा ही नहीं सकते, है ना। तो जो भी हो रहा है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, ये अंदर प्रोसेस हो रही है जिसमें आपको रेसिडुअल ए मिल रहा है और डिस्टिलेट सी मिल रहा है। अब सेम प्रोसेस अगर आप क्या करोगे, नेगेटिव डेविएशन के लिए करते हैं, तो वो अभी हम आगे देखते हैं। On the other hand if a solution of composition M, अब अगर हम यहाँ से देखते हैं इस पॉइंट से जो सी और वाई के बीच में एम पॉइंट है, है ना, एम पॉइंट जो है सी और वाई के बीच में, अगर आप क्या करते हो एम कॉम्पोजिशन को vapours of the composition N which are coming out, है ना, अगर आपने इसको क्या किया, डिस्टिल किया एम कॉम्पोजिशन को, तो आपको जो कॉम्पोजिशन मिलेगा वो एन मिलेगा। कैसे? क्योंकि एम और एन आप डिस्टिल कर रहे हो उसको, ठीक है, तो आपको एन कॉम्पोजिशन मिला। ये किसमें रिच होगा? ए में रिच होगा ऑफ कोर्स, क्योंकि हम इस साइड मूव कर रहे हैं लेफ्ट साइड, तो लेफ्ट साइड ए ज़्यादा है, है ना। तो हम क्या कहेंगे कि जो, अ, वेपर्स आपको मिल रहे हैं it will be rich in A than the original solution. इसलिए रिपीटेड डिस्टिलेशन से जो रेसिडुअल मिलेगा वो बी की तरफ टेंड टुवर्ड्स प्योर बी, तो रेसिड्यू तो आपका बी ही रहेगा, बट जो डिस्टिलेट होगा वो रिच किसमें होने लगेगा, ए में रिच होने लगेगा। Hence on repeated distillation residue will tends to have B composition, distillate C की तरफ मूव करने लगेगा। सी कह लो या फिर ए कह लो, है ना। उसके बाद क्या होगा, such solutions on complete distillation क्या यील्ड करेंगे, pure B, but pure B residue में रहेगा, है ना, in the residue and constant mixture फिर से आपको सी मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको constant boiling mixtures point C पे ही मिलेंगे। फिर भी जब अगर आप यहाँ से भी स्टार्ट करोगे तो प्योर ए आपको नहीं मिल पाएगा। जैसे आपने यहाँ से स्टार्ट किया प्योर बी आपको नहीं मिला, क्योंकि आप एक पॉइंट पे आके रुक जा रहे हो, सी पॉइंट पे, ठीक है। अब जैसे नेगेटिव डेविएशन का देखना है तो ये ग्राफ मैंने आपको बताया था ना ड्रॉ करके।
तो ये नेगेटिव डेविएशन का ग्राफ है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप सिमिलर बिहेवियर है जैसा कि पहले है, बस डिफरेंस क्या रहेगा, difference is that residue tends towards maximum boiling mixture that is D. तो अब जब रेसिड्यू, जो रेसिड्यू यहाँ पे मिलेगा वो मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट डी पे मिलेगा। यहाँ पे जो हमें रेसिड्यू मिल रहा था वो कहाँ मिल रहा था कि residue will tend towards pure B, यहाँ पर मिल रहा था प्योर बी प्योर ए, ए का यहाँ बी का यहाँ। अब ये क्या था, ये पॉजिटिव डेविएशन शो कर रहे थे, तो ये मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप का ग्राफ था। अब ये नेगेटिव डेविएशन शो कर रहे हैं तो ये मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप का है, इसलिए ये ऊपर साइड है, है ना, मैक्सिमम साइड है। तो यहाँ क्या होगा, अगर आप स्टार्ट करते हो कॉम्पोजिशन ए से, जो कि कहाँ पर प्रेजेंट है, ए वाई और डी के बीच में प्रेजेंट है, है ना, और आप क्या करते हो इसको डिस्टिलेट करते हो तो ये प्योर कंपोनेंट्स की तरफ जाने लगेगा। इफ द स्टार्टिंग मिक्सचर का कॉम्पोजिशन ए है जो कि वाई और डी के बीच में प्रेजेंट है, तो आप क्या करते हो इसको, then the vapours will have composition P, है ना, आपने डिस्टिलेट किया, अब क्या होगा, जो ए को, ए का कॉम्पोजिशन लिया, then the vapours will have composition P where the vapours are richer in B than the solution A. फिर से पढ़ते हैं, if the starting mixture has a, has a composition A, अगर स्टार्टिंग मिक्सचर जो है जिसका कॉम्पोजिशन ए है, ठीक है, जो वाई और डी के बीच में है, देन द वेपर्स, इनके वेपर्स का कॉम्पोजिशन किसमें रिच होगा, पी में रिच होगा, क्योंकि यहाँ पर आप वेपर्स की तरफ जाओगे तो पी में रिच होगा, होगा ना, नीचे तो लिक्विड है और ऊपर वेपर्स है, ठीक है। अब where the vapours are richer in B than the solution A, okay, so अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कॉम्पोजिशन ऑफ द रेसिड्यू कहाँ शिफ्ट हो रहा है, डी की तरफ शिफ्ट हो रहा है, डी, है ना, रेसिड्यू का यहाँ शिफ्ट हो रहा है, और रिपीटेड डिस्टिलेशन जो कंडेंसेट का होगा वो आपको फाइनली प्योर बी देगा in the vapour form, and that is repeated evaporation of condensation liquid का क्या यील्ड करेगा, रेसिड्यू विद कॉम्पोजिशन डी, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बोला डिफरेंस ये है कि डी की तरफ रेसिड्यू मिलेगा तो डी आपको डी कॉम्पोजिशन पर रेसिड्यू मिलेगा और प्योर बी के वेपर्स आपको यहाँ मिलेंगे, ठीक है। सिमिलरली अगर आप एम कॉम्पोजिशन की बात करते हो जो एक्स और डी के बीच में लाई करता है, तो आप क्या करोगे, on distillation a vapour of composition N richer, composition N richer in A. तो अगर आप एम से स्टार्ट करते हो तो वेपर्स का जो कॉम्पोजिशन होगा वो एन में रिचर होगा as compare to the original solution. फिर फिर से आप इसको रेसिड्यू आपको कहाँ मिलेगा, रेसिड्यू आपको डी की तरफ ही मिलेगा, क्योंकि डी की तरफ ही हमने बोला कि रेसिड्यू मिलना है। फिर आप रीडिस्टिलेशन करते हो कंडेंसेट का, तो vapours will tend to have pure A, ठीक है, री डिस्टिलेशन पे। फिर द वेपर्स ए मिल गया हमें। Finally we will have the residue of composition D and pure distillate A. तो अगर हम यहाँ से शुरू करते हैं तो डिस्टिलेट हमें डी पे मिलेगा, यहाँ प्योर बी मिल जाएगा, यहाँ से शुरू करेंगे तो डिस्टिलेट डी पे मिलेगा, प्योर ए मिलेगा, ठीक है। इन जनरल हम क्या कह सकते हैं कि we can separate a liquid mixture negative deviation वालों को into residual composition D which is at the constant maximum boiling mixture, so they are minimum, uh, boiling, आप या एजियोट्रॉप्स कह सकते हो, जो कि नेगेटिव डेविएशन शो है, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप्स बनाएँगे आपके, ठीक है। So they are called azeotropes. Okay, liquid boiling unchanged, boiling temperature same होता है जैसा मैंने पहले बताया था। So they resemble pure compounds in their boiling behavior. However, changes in vapor, uh, pressure and the produced changes in the composition as well as the boiling points. So आपको जो कॉम्पोजिशन मिला कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर का कॉम्पोजिशन सी, ये क्या एग्जिबिट कर रहा था? पॉजिटिव डेविएशन ऊपर वाले फिगर में। डी आपका क्या एग्जिबिट कर रहा है? नेगेटिव डेविएशन। और इन दोनों पॉइंट्स के, अ, जो कॉम्पोजिशन उसको हम बोलते हैं एजियोट्रॉप्स, ठीक है। तो एजियोट्रॉप्स आपके केमिकल कंपाउंड्स नहीं है, लिक्विड मिक्सचर्स हैं ये, ठीक है। तो यहाँ तक ही हमें ये पढ़ना था। यहाँ पे हमारा सोल्यूशन वन ख़त्म होता है। और एक क्वेश्चन है जैसे आपसे पूछा है, can azeotropes be separated into pure component by fractional distillation? So they can not be separated. अभी मैंने ऊपर बोला था कि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से एजियोट्रॉप्स को सेपरेट नहीं किया जा सकता है। ओके, सो ये एग्जाम्पल्स दिए हैं, water acetone, water ethanol etcetera. तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक है, बट, अ, बस आपको ग्राफ्स देखने हैं और एक पॉइंट कंसीडर करना है कि कहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। स्टार्ट करने के बाद पॉइंट डी पे हमें रेसिड्यू मिलेगा और बाकी प्योर ए प्योर बी इधर मिल जाएँगे, और ऊपर जो पॉजिटिव डेविएशन शो कर रहा है उसका जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा, उसमें पॉइंट सी पे मिलेगा। ओके, सो आई होप आप लोग को समझ आया होगा। Thank you.